जिहानमस्कार दोस्तों आज हम आपके साथ वापस जुड़ चुके हैं एक नए टोपिक को ले करके आए आज हम आपको एक अगले टोपिक यानि की ज्यादा वक्त न जाया करते हुए हमारा टूद पॉइंट करने का मोटे होता है ताकि आपको सिधा लाव मिल सके अनार खान लेकिन अब ऐसा ना करें क्योंकि आज हम इसके धेर सारे फैदे आपको बताने जा रहे हैं अनार के छिलके को सुखा कर उसका पाउडर बना लें और एक शीशी में भरकर रख लें या फिर उसे पीस कर उसके रस का प्रियोग किजिए अनार के छिलके स्वास्त के साथ सुन मुह की बद्बू, बवासीर, खांसी और नकसीर जैसी बिमारियों से रहत दिलाने में लावदायक होता है अगर गले में टॉंसिल या दर्द है तो अनार के छिलके के पाउडर को थोड़े से पानी में उबाल लें फिर इस काड़े को छान कर ठंधा करके गरारा करें ऐसा दिन में कई बार करें आपको जरूर लाव मिलेगा इसके छिलके में धेर सारा एंटी ऑकसाइडिन्ट होता है जो कि हरिदय की बिमारी से बचाता है साथ ही या कोलेस्टरॉल के लेवल को भी कम करता है एक चमच अनार के छिलके का पाउडर लेकर गरम पानी में मिलाएं और रोजाना पीएं इसके साथ अपने आहार में सुधार करें और रोजाना व्यायाम भी करें दोस्तों अनार के छिलकों को सुखा कर भून ले और ठंढ़ा होने पर पीस कर चेहरे पर लगाने से मुहासों की समस्या से छुटकारा मिल जाता है दोस्तों ये युवाओं के लिए बहुत ही लावकारक है छिलकों को सुखा कर इसका پ पावडर बनाकर इसमें गुलाब जल मिलाकर इसको फेस पैग की तरह चेहरे पर लगाने से तवचा जवाँ बनती है और जुरियां गायब हो जाती है दोस्तों अनार के छिलके को सुखा कर उसके पाउडर को पानी के साथ रोजाना पीने से मासिक धर्म में अधिक ब्लीडिंग नहीं होती है एक गिलास पानी में सुखे छिलके का पाउडर मिला लें उसके बाद इस पानी से दिन में दो बार कुला करें इससे मुह में बदबू नहीं मसूनों की मालिश करें इसमें एंटी बैक्टिरियल और एंटी इंफ्लेमेंटरिक गुन होते हैं जो हड्डियों को मजबूती देते हैं खास तोर पर रजो वृति महिलाओं को इसका सेवन करने के लिए एक गिलास गरम पानी में दो चमच अनार के छिलके का पाउडर मिला ल साथ में सूने से पहले लें इससे रजो वला जो औरते होती हैं उनका दर्द गयाब हो जाता है दस ग्राम अनार के छिलके का चून बनाकर इसमें सो ग्राम दही मिलाकर खाने से बवासिर ठीक हो जाती है या अनार के छिलकों का चून आठ ग्राम ताजी पानी के साथ प्रत के सूखे छिल्खे को पीष कर 5 ग्राम लेकर उसमें 0.10 ग्राम कपूर भी मिला ले यह चुन दिन में दो बार पाने में मिला कर पीने से भयांकर खासी भी ठीक हो जाती है दोस्तों अनार के छिल्खे को सन इस्क्रीन के तौर पर भी इस्तेमाल किया जा सकता है सूखे छिलके को किसी भी तेल के साथ मिक्स करके चेहरे पर लगाने से यह संट टैनिंग को खतम कर देता है या रोकता है दोस्तों अनार के छिलके कारस शहद के साथ रोजाना सुबह शाम लेने से सुपन दूश दूर हो जाता है दोस्तों तो आज के लिए इतना ही धन्यवाद नमस्कार हम फिर मिलेंगे आपसे अगली बार एक नहे टोपिक पर अगर आपको लगता है कि आपके मन में कोई ऐसे समस्या है या टोपिक है जो आप पूछना चाहते हैं हमारे चैनल के माध्यम से तो आप हमसे पूछ सकते हैं हम कोशिश करेंगे कि आपको उसका उत्तर दें आपकी हिल्प कर पाएं धन्यवाद नमस्कार